नमश्कार दोस्तों आप दिखे ने NDC News, मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं ये एमेजोन के मालिक जेफ बेजोस का खुशाल परिवार है सुन्दर और समझदार बीवी, चार प्यारे बच्चे, 25 साल पहले दोनों ने जबर्दस प्यार के बाद शादी रचाई थी दुनिया भर के लोग इस खुशाल विवाहित जोड़े को मिसाल की रूप में गिनते थे लेकिन अब ये सब कुछ खत्म होने वाला है जेफ बेजोस और उनकी पतनी मैंकिश जी अलग हो रही है दोनों ने अधिकारिक दोर पर ट्वीट पर इसकी खुशना कर दी है आखे क्यों हो रहा है ये तलाग अभी कुछ ही समय पहले जेफ ने अपने परिवाल के साथ शादी की 25 साल गिराहा को सेलिब्रेट किया था इसके बाद आखिर ऐसा क्या हो गया कि उनकी पत्नी ने उनसे अलग होने का फैसला कर लिया जबकि इससे पहले जेफ अपनी बीवी की तारिफ करते हुए नहीं ठकते थे और पत्नी मेंकेची सब को बताती थी कि उनकी जेफ की किस अदा से प्यार हो गया था शादी की 25 वर्ष गांठ मनाने के बाद अचानक एक दिन जेफ को हॉलिवुड की एक शक्सियत के साथ देखा गया वो खुबसूरत थी हसीन भी इसके बाद जेफ कई बार कई होटल और जगाओं पर इस महिला के साथ नजर आये थे पहले तो इन्होंने इन खबरों को दबाने की कोशिश की जब ये खबर उनकी पतनी मैंकी जी की हुई तो रिष्टों में तनावाना लाजमी था बताया जाता है कि इसे लेकर दोनों कुछ समय से अलग रह रहे थे अब 9 जनवरी को उन्होंने ट्वीट पर अलग होने की सूचना दी थी अब हम आपको बताएंगे कि ये शोक और हस्दीन महिला कौन है जिससे जैफ अपना दिल दे बैठे इस महिला का नाम है लोरेन सांचेज वो 49 साल की है पिछले एक दो साल से वो एमाजोन के कुछ प्रोजेक्ट पर काम भी कर रही थी उन्हें कई बाद जैफ के साथ देखा गया लोरेन सांचेज अमेरिका में फोक्स की पूर वेंग कर रही है इसके बाद उन्हें हॉलिवुट के एक डारेक्टर के साथ शादी रचा लिए ये शादी लंबी नहीं चली तलाक हो गया इसके बाद वो जैफ से टकराई कुछ मुलाकातों के बाद दोनों नजदी का गए अमेरिका का मीडिया दभी जुबान से जैफ के रोमेंस की बाते कर रहा था लेकिन उसे नहीं मालूम था कि इस रोमेंस ने दुनिया के सबसे धनी शक्त के घर में दरार डाल दी है लंबी सुंदर लॉरेन हेलिकप्टर की पाइलट भी हैं बता दे उन्हें कई बाद जैफ के साथ उनके हेलिकप्टर को भी उडाया जैफ और उनकी पत्नी मैकेंजी के बीच तलाक जल्द ही होने वाला है उसके बाद क्या जैफ दुवारा शादी करेंगे ये सवाल इन दिनों हर किसी की जुबान पर है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब